Hello students, welcome to this video. आज के क्लास में हम लोग nuclei चैप्टर स्टार्ट करेंगे। Nuclei, आज ये फर्स्ट क्लास है nuclei चैप्टर का, क्लास ट्वेल्व का ये चैप्टर है। This is the first part. Okay, first part हम लोग from the very basic start, शुरुआत से हम लोग स्टार्ट करेंगे nuclei चैप्टर को। सो, ध्यान से देखना है आप लोगों को और uh, एकदम बेसिक आइडिया को हम लोग uh, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। सो, nuclei क्या है? सो, हम लोग को पता है कि एटम क्या है, always you know that, right? We already know that कि एटम क्या है। एटम इज द, इस तरीके का होता है, एक सर्कुलर शेप अगर हम लोग पकड़ लेते हैं तो, और इसके बीच में क्या होता है, ये nuclei है, राइट? अभी हम लोग को पता है कि ये जो एटम है इसमें बहुत सारा शेल्स है, राइट? और शेल्स में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन, नेगेटिव चार्ज, और जो सेंटर में होता है वो क्या होता है, nuclei. और nuclei पूरा का पूरा मास लेकर रखता है, किसका, एटम का। ओके, सो nuclei में क्या क्या पार्ट्स हैं? Nuclei में है प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। ओके, और इन दोनों को मिला के क्या होता है, इन दोनों को मिला के हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियॉन। स्पेलिंग गलत हुआ, N U C L E O N S, nucleons. Okay, इन दोनों को मिला के क्या होता है, न्यूक्लियॉन्स। फाइन। सो अभी देखो, बाद में जाएंगे कि इन दोनों के बीच क्या क्या force रहता है, क्या रहता है, वो हम लोग थोड़ा बाद में जाएंगे। हम लोग को क्लास इलेवन चैप्टर में याद करना है, क्लास इलेवन के चैप्टर में फर्स्ट चैप्टर याद करो, फर्स्ट चैप्टर में फोर फंडामेंटल force के बारे में पता था। Four fundamental, four fundamental forces, क्या आप लोगों को पता है ये वाला पार्ट? क्लास इलेवन के चैप्टर फर्स्ट चैप्टर में, जिसका नाम है फिजिकल वर्ल्ड, नाम भी लिख देता हूं, फिजिकल वर्ल्ड। ओके, इस चैप्टर में देखो, फिजिकल वर्ल्ड चैप्टर में फोर बेसिक फंडामेंटल force के नाम है। चार बेसिक फंडामेंटल force के नाम क्या क्या है? First one is electromagnetic, electromagnetic force, EM force में लिखता हूं शॉर्ट में। Number two gravitational, okay force. Number three क्या है, strong nuclear force, Strong nuclear force. Number four क्या है? Weak nuclear force, weak nuclear force. Okay, so अगर आप लोग थोड़ा ध्यान देंगे कि ये जो फर्स्ट और सेकंड है ये ऑलरेडी हम लोगों ने पढ़ चुके हैं, राइट। क्लास 11 में ग्रेविटेशनल फोर्स हो गया है और क्लास 12 में almost electrostatic force, electromagnetic force वो सब हो गया है। वीक nuclear force हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। अभी जो पार्ट है वो है स्ट्रॉन्ग nuclear force के बारे में अभी हम लोग जानेंगे। क्यों? देखो बेसिक आइडिया को जानते हैं, ये स्ट्रॉन्ग nuclear force कहाँ से आया है। देखो हम लोग को पता है कि ये जो ग्रेविटेशनल फोर्स और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, इन दोनों के बीच ten to the power thirty six times electrostatic force जो है ten to the power thirty six times gravitational force, इतना स्ट्रांग है, ठीक है। अब बात यह आता है कि nucleus के अंदर, suppose this is nucleus, okay, ये क्या है, सपोज ये nucleus है। अब ये nucleus के अंदर कौन कौन है, देखो यहाँ पे प्रोटॉन और, ध्यान से देखना है, प्रोटॉन और सपोज ये वायोलेट कलर का तीन प्रोटॉन है, ओके, और रेड कलर का तीन न्यूट्रॉन है। प्रोटॉन न्यूट्रॉन यहाँ पे है nucleus के अंदर, राइट। मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स इतना टाइम्स ज्यादा है तो प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच रिपल्सिव फोर्स होगा। तो ये जो प्रोटॉन प्रोटॉन तीन प्रोटॉन है, तीन प्रोटॉन के बीच कौन सा फोर्स आएगा, रिपल्सिव फोर्स, रिपल्सिव फोर्स आएगा। और ग्रेविटेशनल फोर्स जो है, अट्रैक्टिव फोर्स है, वो बहुत ही वीक है। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के कारण क्या होगा, ये प्रोटॉन प्रोटॉन पॉजिटिव चार्ज है, ये पॉजिटिव चार्ज के बीच एक रिपल्शन आएगा, यानी कि ये प्रोटॉन एक साथ रह ही नहीं सकता है। बट ये तो nucleus में, nucleus में क्या हो रहा है, ये nucleus में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन या फिर बहुत सारा प्रोटॉन एक साथ रह रहा है, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। कैसे? मेरा क्वेश्चन है how, how it is possible कि nucleus के अंदर बहुत सारा प्रोटॉन जिसका चार्ज है पॉजिटिव चार्ज होने के बावजूद, यहाँ पे रिपल्सिव फोर्स होने के बावजूद ये तीनों प्रोटॉन, यहाँ पे जो मैंने एग्जांपल लिया था, तीनों प्रोटॉन एक साथ रह रहा है, कैसे हो रहा है? This is only because of this one strong nuclear force. क्या है ये स्ट्रॉन्ग nuclear force? ये स्ट्रॉन्ग nuclear force देखो, ये स्ट्रॉन्ग nuclear force यहाँ पे एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है, which is F N, which is hundred times greater than electrostatic force. याद रखना है, सौ गुना ज्यादा शक्तिशाली है किससे? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से, ठीक है। तो इसी कारण ये यहाँ पे स्ट्रॉन्ग nuclear force होने के कारण ये प्रोटॉन प्रोटॉन और न्यूट्रॉन प्रोटॉन या फिर न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन एक साथ रह रहा है, जिसे हम लोग बोलते हैं nucleus. समझ में आया इतना तक? चलो अभी हम लोग कुछ यहाँ पे स्ट्रॉन्ग nuclear force का, स्ट्रॉन्ग nuclear force का कुछ characteristics प्रॉपर्टीज जान लेते हैं। स्ट्रॉन्ग nuclear force का कुछ properties, basic properties, very important part है, ठीक है। फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या है? First property is nuclear force is what, 100 times greater than electrostatic force, है कि नहीं? It is the strongest force, strongest force known in nature, ठीक है। नेचर में सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स यही है, ठीक है। थर्ड वन क्या है? It is very important, it is charge independent. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है ये जो, अ, nuclear force है, प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच, प्रोटॉन न्यूट्रॉन के बीच, न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन के बीच रहता है। जब भी कोई, जब भी कोई ये कोई भी पार्टिकल यहाँ पे चार्ज को छोड़ो, ये चार्ज के ऊपर डिपेंड ही नहीं करता ये फोर्स, जो कोई भी चार्ज होगा ये फोर्स उसके ऊपर डिपेंड नहीं करेगा, ठीक है। देखो fourth number, it is short range force, ठीक है। ग्रेविटेशनल फोर्स के जैसा लॉन्ग रेंज नहीं है, ये सिर्फ शॉर्ट रेंज है। कहां पे मिलता है? Nucleus के अंदर। Short range force of the order of ten to the power minus fifteen metre, ठीक है, माइनस फिफ्टीन। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? This is equal to one fermi. Fermi एक साइंटिस्ट का नाम है, okay, F E R M I. This is one fermi equal to ten to the power minus fifteen, okay. यानी कि न्यूक्लियर का साइज क्या है? This is the nuclear size, ये न्यूक्लियर साइज है, है कि नहीं? न्यूक्लियर साइज, ये न्यूक्लियर साइज जो है, यानी कि ये nucleus के अंदर ही हम लोग को क्या मिलता है? स्ट्रॉन्ग nuclear force मिलता है। समझ में आया? अभी देखो इसका जो एक, अ, फिफ्थ नंबर एक ग्राफ हम लोग ड्रॉ करते हैं यहाँ पे, दिस वे, सी, इस तरीके का ग्राफ होगा, ओके। यानी कि दिस इज जीरो, माइनस हंड्रेड, यहाँ पे प्लस हंड्रेड, इस साइड में डिस्टेंस एक्स सपोज डिस्टेंस, या फिर हम लोग डिस्टेंस लिख देते हैं, डिस्टेंस, ओके, एफ एम यानी कि fermi. So this point is at zero point eight, okay, this part is repulsive, याद रखना जैसे ड्रॉ कर रहा हूं, repulsive part, and this part is attractive, okay, force versus distance का, ओके। सो यहाँ पे देखो क्या हो रहा है ये कि यहाँ पे the main part is 0.8 fermi, 0.8 fermi से पहले ये वाला जो पार्ट है 0.8 से पहले वाला पार्ट को हम लोग क्या बोल रहे हैं, रिपल्सिव पार्ट, और उसके बाद 0.8 फर्मी के बाद हम लोग बोल रहे हैं अट्रैक्टिव पार्ट। इसका, इसका मीनिंग क्या है? इसका मीनिंग ये है कि इसमें ये जो nuclear force है, स्ट्रॉन्ग nuclear force में attractive as well as repulsive part दोनों है। ये अट्रैक्ट भी कर सकता है, रिपल्सिव भी हो सकता है। कब होगा रिपल्सिव? जब दो पार्टिकल, देखो ध्यान से देखना है, ठीक है, जब कोई भी दो पार्टिकल, सपोज ये प्रोटॉन है, ये एक प्रोटॉन, ये एक प्रोटॉन, जब इन दोनों का जो डिस्टेंस ओके 0.8 से कम होगा, लेस देन 0.8, तब ये रिपल्सिव बन जाएगा, रिपल्सिव शो करेगा। यानी कि दो पार्टिकल को 0.8 से ज्यादा सामने आने भी नहीं देगा और उससे उसको, उस पार्टिकल को ज्यादा दूर जाने भी नहीं देगा, ठीक है। यानी कि इसमें अट्रैक्टिव पार्ट भी है, अट्रैक्ट करेगा कब? जब ये 0.8 से बाहर जाएगा, यानी कि अप्रोक्सीमेटली 1, यहाँ पे 1, 1.5, ठीक है, यहाँ पे 1.5 हो सकता है। तो इससे जब बाहर जाएगा उसको वो क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा, और 0.8 के सामने आने भी नहीं देगा, यानी कि दो पार्टिकल को ये सामने आने भी नहीं देगा, ना ये इन दोनों पार्टिकल को दूर जाने देगा, ना सामने आने देता है ना दूर जाने देता है। सिंपल, यही है nuclear force में। अच्छा, यहाँ पे क्यों सामने नहीं आने देता? क्योंकि स्टेबिलिटी के कारण। This is because of what, ये क्यों होता है? बिकॉज ऑफ स्टेबिलिटी, ठीक है, क्योंकि जो कि ये स्टेबल है, यानी कि ये सामने आने से या क्या होगा, अगर सिर्फ अट्रैक्टिव होगा तो एक साथ लग जाएगा, यानी कि एक कोलिशन होने का चांस है, तो ये चांस दूर हो जाता है, तो स्टेबल बन जाता है ये पार्टिकल्स, ठीक है। This is the most important part, graph बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, देख लेना। सिक्स नंबर पॉइंट कितना लिखा था, फिफ्थ पॉइंट क्या था? अच्छा, ये ग्राफ शॉर्ट रेंज फोर्स है, it is spin dependent, okay, it is स्पिन डिपेंडेंट। देखो nucleus में जो प्रोटॉन है या फिर न्यूट्रॉन है, इन दोनों में स्पिन है, ठीक है। तो स्पिन के ऊपर ये डिपेंड करता है, याद रखना। इवन स्पिन होगा तो थोड़ा स्ट्रांग होगा और ऑड स्पिन होगा तो थोड़ा टफ होगा। उसमें मैं अभी नहीं जा रहा हूँ, इसको छोड़ो, चलो। द मीडिएटर पार्ट, अच्छा, this force is non central force, it is non central force, non central force. ये फोर्स क्या है? नॉन सेंट्रल है, यानी कि लाइन ज्वाइनिंग टू द उस डायरेक्शन में आता ही नहीं है फोर्स, ठीक है। सेंट्रल फोर्स का मीनिंग तो अलग है, this is non central force. Eight number, it is saturated force, saturated force. Saturated force means यानी कि एक पार्टिकल अगर हम लोग पकड़ लेते हैं, सपोज ये प्रोटॉन है, तो ये प्रोटॉन इसके नेबरिंग प्रोटॉन के साथ ही इंटरेक्शन करेगा। अगर कोई प्रोटॉन यहाँ पे है तो इसके साथ, ये ब्लैक वाला देखो, ब्लैक वाला इसके साथ कोई इंटरेक्शन नहीं रहेगा, यानी कि only neighbouring, it interacts, interacts with neighbouring particles only. समझ में आया? ओनली नेबरिंग पार्टिकल के साथ ही उसका इंटरेक्शन होता है। लास्ट पॉइंट क्या है? Nine number point, the exchange particle. Exchange particle क्या है इसका नाम, या फिर इसको हम लोग मीडिएटर पार्टिकल बोलते हैं। जैसे कि दो प्रोटॉन के बीच जो, अ, nuclear force है, ये nuclear force कहाँ से आ रहा है, मतलब कैसे हो रहा है ये इंटरेक्शन, दो के, दो पार्टिकल के बीच किस तरीके से ये, अ, फोर्स एग्जिस्ट कर रहा है। कुछ ना कुछ तो पार्टिकल एक्सचेंज होगा ना। ये पार्टिकल जो एक्सचेंज होता है उसका नाम है मेसोन, मेसॉन्स, ठीक है। तो मेसॉन्स क्या है? मेसॉन्स उस पार्टिकल का नाम है, मेसॉन्स नहीं, ये मेसोन होता है, एस मैंने एक्स्ट्रा लगा दिया, दिस इज मेसोन, याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट, ओके। तो एक्सचेंज पार्टिकल का नाम क्या है? मेसोन। आपको ये क्वेश्चन है, कमेंट में ये, आ, लिख के बताना है कि exchange particle for EM wave, EM force, wave नहीं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स का जो एक्सचेंज पार्टिकल है उसका नाम क्या है, कमेंट बिलो, ठीक है। चलो, तो ये था हम लोग का कुछ बेसिक आइडिया किसके ऊपर, स्ट्रॉन्ग nuclear force के ऊपर। पूरा का पूरा स्ट्रॉन्ग nuclear force यहाँ पे एक साथ मैं जिस्ट करके दे दिया, ठीक है, समझा दिया कि कैसे आया, कहाँ से आया, क्यों आया। देखो, बिकॉज इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो है ये बहुत स्ट्रांग है, वो एक साथ रहने नहीं देगा, ठीक है। ये nuclear force कब आता है? जब ये इस शॉर्ट रेंज डिस्टेंस में आता है, यानी कि फर्मी, फर्मी डिस्टेंस में आता है, ठीक है, यानी कि इसका न्यूक्लियर साइज, ठीक है। एटॉमिक साइज कितना है? एटॉमिक साइज है एटॉमिक साइज है आंगस्ट्रॉम के ऑर्डर में, यानी कि ten to the power minus ten metre के ऑर्डर में, ठीक है, याद रखना। तो उससे भी छोटा न्यूक्लियस, न्यूक्लियस, ठीक है, okay. Mass of proton, mass of neutron almost equal है, आप लोगों को पता है ये, विच इज वन पॉइंट, कितना है, one point six into ten to the power minus twenty seven K G. Okay, ये सब ठीक है, फाइन। अभी हम लोग चलेंगे, ये बन गया क्या, ये बन गया एक बेसिक आइडिया किसके ऊपर, न्यूक्लियस के ऊपर, ठीक है। चलो नेक्स्ट पार्ट हम लोग करेंगे न्यूक्लियर साइज। न्यूक्लियर साइज, ओके, ये न्यूक्लियर साइज किसके किसके ऊपर डिपेंड करता है या फिर किसके ऊपर डिपेंडेंस है, ओके। एक न्यूक्लियस का छोटा साइज है, एक न्यूक्लियस का बड़ा साइज है, तो ये किसके ऊपर डिपेंड करता है। सी न्यूक्लियर साइज यानी कि अगर हम लोग न्यूक्लियस को एक स्पीयर पकड़ेंगे, if you consider nuclei as a sphere, sphere अगर हम लोग पकड़ते हैं, देन ये जो वॉल्यूम है, ओके, याद रखना, ठीक है, volume of the nuclei is directly proportional, ध्यान से देखना, directly proportional to mass number होगा कि नहीं। मास नंबर क्या है, mass number means, mass number means number of proton plus proton कितना है प्लस नंबर ऑफ न्यूट्रॉन, यानी कि न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियॉन्स, इन दोनों को मिला के क्या लिख सकते हैं, न्यूक्लियॉन्स। कितना न्यूक्लियॉन्स है वही तो मास नंबर देता है ना। तो मास नंबर किसके ऊपर डिपेंड करेगा, जितना ज्यादा न्यूक्लियॉन्स होगा उस, उसका उतना वॉल्यूम बड़ा होगा। वेरी सिंपल। तो हम लोग लिख सकते हैं कि नहीं कि four by three pi R cube, क्या है ये, स्पीयर का वॉल्यूम का फॉर्मूला है बच्चों, प्रोपोर्शनल टू क्या, proportional to mass number which is A. A क्या है, मास नंबर, ठीक है, ठीक है। तो फोर बाई थ्री पाई तो कांस्टेंट है, that means R cube proportional to A, तो R proportional to A to the power one third, ठीक है, क्यूब को उस साइड में ले गया, सो आर इक्वल टू, यहाँ पे कांस्टेंट बिठाना पड़ेगा, are not A to the power one third. What is R naught? R naught एक कांस्टेंट है, इसका वैल्यू क्या है? One point one into ten to the power minus fifteen, ठीक है, माइनस फिफ्टीन मीटर, ये है इसका कांस्टेंट वैल्यू। सो अल्टीमेटली जो हम लोग को मिला वो है क्या, R cube proportional to A to the power one third, यानी कि जो वॉल्यूम है, मेन बात यहीं पे है कि ये देखो, यहाँ पे देखो, ये जो है volume of the nuclei mass number के साथ प्रोपोर्शनल है, ठीक है। तो यही से मेन पार्ट आता है। तो जितना बड़ा होगा, यानी कि जिस, जिसका जितना साइज बड़ा होगा nucleus का, उसमें उतना ज्यादा न्यूक्लियंस रहेगा, ठीक है। तो this is the part. Next part हम लोग जो स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट डे, आज इतना तक ही रखते हैं हम लोग इस वीडियो में। नेक्स्ट डे हम लोग देखेंगे न्यूक्लियर, न्यूक्लियर डेंसिटी के बारे में, ठीक है। ये जाएगा किसमें, पार्ट टू में, पार्ट टू। अगर आप लोगों को ये पार्ट अच्छा लगा तो एटलीस्ट कमेंट करके बताइए कि न्यूक्लियर पार्ट इतना तक, इतना तक समझ में आया, और जो जो पार्ट समझ में नहीं आया यहाँ पे आप लोगों को ऑलरेडी कमेंट करने के लिए बताया कि this part you have to comment कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स में एक्सचेंज पार्टिकल का नाम क्या है, ठीक है। ओके, अगर आप लोगों को कुछ समझ में नहीं आया या फिर डाउट है तो आप लोग कमेंट करके बोल सकते हैं। तो आई होप uh, कुछ हेल्प कर पाऊंगा आप लोगों को, ठीक है। तो तब तक के लिए good bye, thank you very much for watching this video. Hopefully you will like it. If you like it, just hit the like button. Thank you very much.